नौकरी पर है आपका हक, चले लक्ष्य से लक्ष्य तक, बेरोजगारी से करने दो दो हाथ। लक्ष्य आ रहा है ऑनलाइन अपनी पूरी टीम के साथ।
देखिए छोटे छोटे बच्चे इस कोरोना काल में, अब इनके पास पता नहीं किस स्कूल की अथॉरिटी है नहीं है। ये आज 11 सितंबर 2020, ये मास्टर कह रहे हैं हमें ज्ञान ज्योति स्कूल वालों ने भेजा है।
सामने दिखाई दे रही तस्वीरें Sirsa जिला के गांव दड़बा कलां की है, जहां पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि किस प्रकार से एक साथ सैकड़ों बच्चे जो हैं वो यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं। अब ये पढ़ाई कर रहे हैं, अच्छी बात है, क्योंकि बच्चों का भविष्य वो है लगातार खराब होता जा रहा है। लेकिन ये पढ़ाई अपनी मर्जी से नहीं बल्कि इनको एक स्कूल के अ, अध्यापकों के द्वारा यहाँ पे बुलाया जाता है, क्योंकि लॉकडाउन के कारण स्कूल, तमाम स्कूल जो हैं वो बंद हैं, सरकार ने बंद कर रखे हैं। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे एक स्कूल संचालक इन बच्चों को एक साथ यहाँ पे बैठा करके पढ़ाई करवाई जा रही है। जब हमने पता किया तो अ, पता चला हमें प- बातचीत करने पे, पड़ताल करने पे कि ये जो बच्चे हैं ये ज्ञान ज्योति अ, पब्लिक स्कूल मानक दीवान के बच्चे हैं और उसी का पूरा स्टाफ जो है दड़बा कलां गांव के अंदर एक मकान किराए पर लेकर के वहां पे एक अवैध तरीके से स्कूल चलाने का काम कर रहे हैं। अब ऐसे में जब ग्रामीणों को भनक लगी तो ग्रामीणों ने स्कूल का विजिट किया और वहां पे जाकर के जब वीडियो बनाया और वीडियो में पूछताछ की तो ये पता चला कि ये मानक दीवान का ज्ञान ज्योति पब्लिक स्कूल है। जब इस बारे में ग्रामीणों ने अ, अध्यापकों से पूछा कि आप इस तरह से स्कूल कैसे चला सकते हो, बच्चों के मास्क भी नहीं है और एक एक चारपाई पे पाँच पाँच छः छः सात सात बच्चे बैठे हुए हैं, एक क्लास के अंदर बीस से पच्चीस तीस बच्चे बैठे हुए हैं, तो ऐसे में अगर इनको इनके साथ कल को कोई अनहोनी घटना हो जाती है या फिर वायरस का शिकार हो जाते हैं तो इसका जिम्मेवार कौन होगा। तो इस बारे में कोई भी प्रतिक्रिया उनकी तरफ से नहीं दी गई। अब ऐसे में वो जब ग्रामीणों ने अ, अधिकारियों को शिकायत की, इसका शिकायत का नंबर भी है, शिकायत दी और डायरी नंबर भी लग चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी सुनने में ये आया है कि अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि जब सरकार ने तमाम सरकारी और अ, गैर सरकारी जो शिक्षण संस्थान है उनको बंद करने के आदेश जारी किए हुए हैं, हालांकि अब तक बड़े बच्चों के या कॉलेज भी अब तक खोलने की परमिशन नहीं दी गई है, तो ऐसे में अगर बच्चे, छोटे बच्चों के स्कूल इस तरह से अवैध तरीके से चलाए जाते हैं तो इस पे क्या कार्रवाई होगी और क्या इस तरह से स्कूल खोलना उचित है, ये आप ज- कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे पहले भी मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई थी दड़बी गांव की, और दड़बी गांव में किस प्रकार से स्कूल के अंदर ही बच्चों की पढ़ाई को करवाया जा रहा था बिना किसी मास्क के, और छोटे-छोटे बच्चे हैं।
अब यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे कि हम बच्चों के पढ़ाई के खिलाफ हैं, हम बच्चों की पढ़ाई के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन हम इस सिस्टम के खिलाफ हैं कि छोटे बच्चे हैं। सरकार के द्वारा एक आदेश जारी किया गया है कि 10 साल से छोटे बच्चे जो हैं वो घरों से बाहर ना निकलें, क्योंकि उनको कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा ज़्यादा होता है। तो ऐसे में यहाँ पे तमाम जो बच्चे हैं वो शायद 10 साल से छोटे बच्चे ज़्यादा होंगे। तो ऐसे में उन बच्चों को अगर वायरस अटैक करता है उन बच्चों पे, तो उन बच्चों की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ हम इसको सरासर कह सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों पे ये वायरस बहुत ज़्यादा तेज़ी प्रभाव से हावी होता है, प्रभावी होता है। तो ऐसे में उन बच्चों की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ सरासर किया जा रहा है। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि क्या प्रशासन इस स्कूल प्रशासन पे, स्कूल के संचालकों पे कोई कार्रवाई करेगा या नहीं करेगा, ये सबसे बड़ा सवाल उठ करके यहाँ पे सामने आता है। आप इस वीडियो को देख करके क्या कुछ कहेंगे, जरा कमेंट करके जरूर बताइएगा।
आप इसी गांव से हो क्या?
हाँ जी, है तो इसी गांव से।
तो आपको क्या प्रॉब्लम है फिर? तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए आपके बच्चे हैं।
दिक्कत नहीं है, वैसे पूछने जी है तो रूल के खिलाफ है।
काल किसान इकट्ठा होया जी डांगा उठा लिया मैंने बोले कोरोना तो कोरोना को नहीं के काल किसान जा इकट्ठा
हाँ कल गलत हुआ है जी, वो तो बहुत गलत हुआ है।
तो वो बात तो भाई काल किसान इकट्ठा होया तो डांगा मारो तो कोरोना है।
नहीं नहीं, ये है गुरु जी, ये पूछ रही है तो रूल के खिलाफ ही।
जी हमें नहीं पता, ये स्कूल को पता है।
फिर स्कूल वालों ने आपको भेजा होगा।
हाँ जी,
हैं? इतने बच्चे इकट्ठे कर रखे हैं छोटे छोटे, कुछ कल को हो गया फिर बताओ।
चलो कोई नहीं, मैं बात करवा देता हूँ।
आप भी ज्ञान ज्योतिष हो मैडम जी क्या हैं? तो ये रूल के खिलाफ है मैडम जी या वैसे कोई परमिशन है आपके पास? है स्कूल वालों ने भेजा है क्या आपको?